स्री सिवाय नमस्तू भ्याम दर्सकों हिंदू पंचांग के नुसार हर माह में कृष्ण पच्च के अंतिम तीथी को अमोस्या के नाम से जाना जाता है फालगुन माह में पढ़ने वाली अमोस्या को फालगुन अमोस्या के नाम से जाना जाता है साल दो हजार तेईस में भालगुन अमोस्या सोमवार के दिन पढ़ने के कारण इसे सोमवती अमोस्या के नाम से जाना जाता है सोमवती अमोस्या सुक सोभागी की प्राप्ति के लिए विसेश फलदाई मानी जाती है मोती अमोस्या के दिन इसनान दान का विशेश महत्व माना जाता है साथ ही इस दिन पित्र लोक की आत्मा की सांती के लिए तरपडव स्राध भी करने का विधान है आज के इस वीडियो में हम जानेंगी कि साल 2023 में फालगु निया सो मोती अमोस्या कब है उननीस या बीस फरवरी को अमोस्या किति थी क्या रहेगी पूजन की बिधी क्या है चंद्र दर्सन का समय क्या रहेगा और करना ना भूलें तीन काम दर्सकों हालगु अमोस्या के दिन सुबह ब्रह्म भूरत में जल्दी उठकर किसी नदी या सरोवर में सनान करें अगर संभव ना हो तो घर पर ही नहाने के जल में गंगा जल मिला कर सनान करें इसनान के पस्चाद दान पून करने की परंपरा है आप जरूरत मन ब्यक्ति को उड़त की दाल या चावल आटा घी दही सवजी या कपड़े दान कर सकते हैं मानिता है कि अमरस्या के दिन दान पून करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और सभी कश्टों से मुक्ति मिलती हैं साल 2023 में फालगून अमरस्या 20 फरोरी 2023 दिन सोमवार को है हालगून कृष्ण अमरस्या तिथी का आरंभ होगा 19 फरोरी की साम 4 बचकर 18 मिनट पर और समापती होगी 20 फरोरी की दोपहर 12 बचकर 35 मिनट पर चंद्र दर्शन का समय रहेगा 21 फरोरी 2023 दिन मंगलवार की साम के 6 बचकर 15 मिनट से 7 बचकर 25 मिनट तक तो दर्शकों वीडियो पसंद आने पर मेरे चैनल इंडियान एजिक्वेशन को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो के जितना ज़्यादा हो लाइक और सेर कर ले मिलते हैं अपने नेट्ट वीडियो में तब तक के लिए श्री सिवाय नमस्तू भ्यम